दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा Debit Note और Credit Note के बारे में कि Debit Note क्या होते हैं और Credit Note क्या होता है। तो दोनों चीज़ के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि Debit Note की जो है कब ज़रूरत होती है और कब इशू किए जाते हैं। इसके साथ ही Credit Note जो होता है कब इशू किया जाता है और कब इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक्सेल के अंदर मैंने एक जो है फॉर्मेट बनाया हुआ है। तो ये एक जीएसटी इनवॉइस जो होता है उसका ये फॉर्मेट है और इसी के अंदर मैं आपको अपना डमी डाटा आपको इसके अंदर फीड करके मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये इनवॉइस की एक सिंपल सी फॉर्मेट है। इस फॉर्मेट के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ, एक डमी डाटा मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पे एबीसी एंड कंपनी, यानी कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे मेरी कंपनी है SS Digital India, तो इसी तरह से मैंने एक डमी डाटा आपको समझाने के लिए बताया कि आप जो कोई इनवॉइस, जैसे आप इनवॉइस टेली से भी जनरेट करते हैं और इसके साथ ही आप एक्सेल के अंदर अगर आपने अपनी फॉर्मेट बना रखी है तो उसी हिसाब से भी आप जब भी कोई प्रोडक्ट आपका सेल होता है, सेल से मतलब क्या होता है कि अभी मैं बेसिकली ऑनलाइन जो जितने भी आप प्रोडक्ट सेल करते हैं तो उसका क्रेडिट और Debit Note जो होता है वो कंपनी अपने हिसाब से ही उसको आपको Credit Note इशू कर देती है, जो आपको रिटर्न्स आती है उसका। तो अब यहाँ पर बात आती है कि ऑनलाइन के साथ अगर आप ऑफलाइन जो है अपने प्रोडक्ट सेल करते हैं जो कि बी टू बी कस्टमर हैं, यानी कोई कस्टमर है जो कि बी टू बी है, जिसके पास भी रजिस्टर ये जीएसटी नंबर उसने लिया हुआ है, तो उसी के अंदर यहाँ पर आपको इनवॉइस इशू करना पड़ता है। तो ये एक इनवॉइस की फॉर्मेट है और यहाँ पर मैं अभी बात करता हूँ जैसे एबीसी कंपनी जिसका मालिक मैं हूँ, और इसी के अंदर यहाँ पे मेरी अपनी पूरी डिटेल आपको यहाँ पे आती है कि आप जिस पार्टी को इनवॉइस इशू कर रहे हैं तो उसकी पूरी डिटेल आपको देनी होती है। जैसे यहाँ पे डॉक्यूमेंट नंबर, इसके साथ में डेट आपने कब इशू किया गया था, कौन सा स्टेट है, और इसके साथ में जो होती है कि अगेंस्ट इनवॉइस और डेट ऑफ इनवॉइस। तो यहाँ पर आपको इस तरह की जो डिटेल होती है वो इसमें फीड करनी होती है, जो कि बेसिक डिटेल है कि आप जब इशू करते हैं तो उसमें जो है उसका डॉक्यूमेंट नंबर, ये नंबर जो होता है आप जब जीएसटी के अंदर अपना जीएसटी आर वन जब आप सबमिट करते हैं तो यहाँ पर जो डिटेल आप सबमिट करते हैं यानी कि इनवॉइस का नंबर या डॉक्यूमेंट जो नंबर होता है वही आप इसके अंदर टाइप करें और वही डिटेल आपको अपने G S T R one के अंदर सबमिट करनी होती है। और इसी के अंदर जैसे स्टेट है, मान के चलो कि मेरा दिल्ली के अंदर फर्म है और दिल्ली के अंदर ही मैं अपनी माल की सप्लाई करता हूँ, तो यहाँ पे आप ये आ गया कोड, कोड आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। और ये मैंने कंपनी का नाम है X Y Z and company, यानी कि ए बी सी कंपनी मेरी है और X Y Z and company है जिसको मैंने माल अपना जो है सेल किया है, और वो भी जो है दिल्ली की ही कंपनी है, यानी कि इसके अंदर आप देखेंगे लोकल सेल।
जिसको बोलेंगे कि local sale B to B यहाँ पे है और वो भी लोकल सेल है। तो लोकल सेल के अंदर आप देखेंगे सी जी एस टी और S G S T amount add होगा। तो यहाँ पे हो गया डिटेल ऑफ रिसीवर, रिसीवर यानी कि बिल टू जिसके नाम पे इशू किया जा रहा है। और सेम ही इसी तरह से जो कंसाइनी होती है यानी जिसको शिफ्ट किया जा रहा है, तो यहाँ पर भी वही कंपनी का नेम आप लिखेंगे, सेम कंपनी आप लिख भी सकते हैं और इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। यानी कि यह उस केस में होता है जब आपका बिलिंग एड्रेस अलग हो और शिपिंग एड्रेस आपका अलग हो। तो यहाँ पे X Y Z and company जो है वो कंपनी मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ और इसी के अंदर देखेंगे कि जो इसका स्टेट है, स्टेट यहाँ पे मैं दिल्ली कर देता हूँ। तो अब यहाँ पर हो गया कि ये इनवॉइस है, ये डिटेल्स यहाँ पे मैंने अभी डॉक्यूमेंट नंबर टाइप नहीं किया, लेकिन आप अपना नंबर इसमें टाइप करें क्योंकि मैं एक डमी डाटा आपको दिखा रहा हूँ। तो जैसे डॉक्यूमेंट नंबर की मैं बात करता हूँ तो zero one two three four five six ये मैंने डॉक्यूमेंट नंबर इसमें डाल दिया। और डेट ऑफ इशू की अगर बात करते हैं तो जैसे आज की डेट है एक जुलाई दो हज़ार तेईस और सेम यही इनवॉइस की जो डेट है इसके अंदर भी वो वही एक सात दो हज़ार तेईस, यानी कि डेट मैंने सेम इसके अंदर फीड कर दी है। और इसी के साथ में यहाँ पे कंपनी का जो जीएसटी नंबर होता है उस कंपनी का जिसको कि आपने माल सेल किया है, तो यहाँ पे वो डिटेल आप सबमिट करेंगे। और सबमिट करने के बाद में यहाँ पे जैसे कि जो माल आपने सेल किया है, जैसे यहाँ पे सीरियल नंबर वन, अब वन के अंदर मैं डमी डाटा है तो यहाँ पे कर देता हूँ प्रोडक्ट वन, प्रोडक्ट वन मैंने यहाँ पे लिखा। अब उसका H S N code, H S N code जो भी आपके प्रोडक्ट का होता है वो आपको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे मैंने यहाँ पे कर दिया थ्री थ्री फोर फोर, ये मैंने एक डमी बता रहा हूँ दोस्तों आपको ये। और यू एम जो होता है मेजरिंग यूनिट होती है ये कि आपका जो प्रोडक्ट है तो आगे किसके अंदर आता है, केजी में आता है या पीसेस के हिसाब से आता है। तो यहाँ पे इस चीज़ को मैं अभी छोड़ रहा हूँ ब्लैंक। अब यहाँ पे होता है नंबर ऑफ क्वांटिटी, यानी कि आपने अपने प्रोडक्ट की कितनी क्वांटिटी इस पार्टी को सेल की है। तो मैंने इस जो पार्टी है उसको पीस की बात करता हूँ तो हंड्रेड पीस, यानी कि मैंने हंड्रेड पीस इसके अंदर जो है उसको दिए हैं। और एक पीस की जो कॉस्ट है वो है यहाँ पे दो सौ पचास रुपये। जैसे ही मैं एंटर की प्रेस करता हूँ तो देखेंगे कि मैंने इसके अंदर फॉर्मूले जो है इसमें ऑलरेडी फीड है, यानी उसी फॉर्मूले के हिसाब से इसने कैलकुलेट किया है। और कैलकुलेट करने के साथ ही यहाँ पे मेरा टैक्सेबल अमाउंट जो ढाई सौ रुपये है, इसके अंदर अगर टोटल जो हंड्रेड पीस का कैलकुलेट किया जाता है तो इसके अंदर अमाउंट निकल के आ जाता है पच्चीस हज़ार। अब पच्चीस हज़ार के अंदर भी आप देखेंगे कि यहाँ पे नौ परसेंट यानी सी जी एस टी और एस जी एस टी, अगर आपके इसमें अंदर जो रेट कम है या ज़्यादा है आप अपने अकॉर्डिंग वहाँ पे सेट कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल बारह परसेंट अगर जिसमें जी एस टी है तो यहाँ पे आप करेंगे सिक्स, यानी छः परसेंट इसमें सी जी एस टी, और यहाँ पर इसके अंदर भी आपको एस जी एस टी में भी सिक्स करना होगा। तो ऐसे करके यहाँ पे आप देखेंगे ऑटोमेटिक जो आप यहाँ पे कर रहे हैं सी जी एस टी और एस जी एस टी, तो ये इसी हिसाब से इसमें चेंजेस हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ वापस नाइन, यानी एटीन परसेंट का इसमें जी एस टी ये है। तो अब यहाँ पे अमाउंट निकल के आ गया उनतीस हज़ार पाँच सौ।
अभी डिस्काउंट इसके अंदर कुछ भी नहीं है और बाकी के जो सेल है इनको आप ब्लैंक कर सकते हैं या यहाँ पे आप ये कंटेंट इसको बिल्कुल डिलीट भी कर सकते हैं। तो अगर आपके और भी मल्टीपल प्रोडक्ट्स होते हैं तो उनकी पूरी डिटेल आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो ये तो हो गया एक इनवॉइस, यानी इनवॉइस से मतलब होता है कि आपने पार्टी को इनवॉइस इशू किया है। अब ये इनवॉइस आपने इशू करने के बाद जब पार्टी के पास आपने सारे कंप्लीट अपने प्रोडक्ट जो है कि हंड्रेड पीस आपने जो है पार्टी को दे दिए। अब देने के बाद में जब पार्टी को ये जब रिसीव होते हैं, रिसीव के बाद पार्टी कहती है कि आपके इसमें ट्वेंटी पीसेस जो है वो थोड़ा डिफेक्टिव है या फॉल्टी है, जो भी है वो आपको रिटर्न, यानी वो कहती है कि आपके जो ट्वेंटी पीस हैं उन पीस में हमें प्रॉब्लम है तो आपको वो वापस एक्सेप्ट करने होंगे। लेकिन आप देखेंगे कि आपका जो इनवॉइस था यानी कि दो उनतीस हज़ार पाँच सौ आपने अपना इनवॉइस उनको दे दिया और इसके साथ ही जो टैक्सेबल अमाउंट होता है यहाँ पे आप सी जी एस टी और एस जी एस टी आप देखेंगे तो वो वाला जो टैक्सेबल अमाउंट है यहाँ पे टोटल इसमें टैक्स बना था साढ़े चार हज़ार रुपये, यानी कि आपने हंड्रेड पीस का अपनी G S T R one आपने फाइल कर दी है और करने के बाद में जो इसमें सी जी एस टी था नाइन नाइन यानी एटीन परसेंट था वो आपने फाइल कर दी। अगर सेम मंथ के अंदर वो रिटर्न आ जाते हैं तो इसमें कोई इशू नहीं होता है, लेकिन जब आप अपनी G S T R one submit कर देते हैं और सबमिट करने के बाद में आपको रिटर्न के लिए जो इस तरह से आपस में पार्टी आपको जिसको आपने माल भेजा है वो कहती है कि नहीं जी हमें इसमें से ट्वेंटी पीसेस जो है आपको रिटर्न करने हैं। तो रिटर्न करने के केस में क्या होता है कि पार्टी आपको Debit Note इशू करेगी। ये तो हो गया कि आपने इनवॉइस उनको सबमिट किया, आपने अपनी G S T R one उसको सबमिट कर दी, सबमिट करने के बाद में कंप्लीट यानी कि आपने अपनी तरफ से प्रोसेस है वो कंप्लीट कर दिया। अब कंप्लीट करने के बाद जब कंपनी रिटर्न करती है, रिटर्न का मतलब ये होता है कि आपने हंड्रेड पीस भेजे, हंड्रेड में से वो ट्वेंटी आपको जो है वो रिटर्न करेगी। तो रिटर्न करने से पहले पार्टी को क्या होता है कि अपना एक Debit Note इशू करना होता है जो कि वो आपके नाम से होता है। यहाँ पे आपने इनवॉइस इशू किया था, ये जो पार्टी थी उसके नाम से, ठीक है। अब अब यहाँ पे आ जाते हैं अपन Debit Note पे। तो ये Debit Note है यानी कि आपने जो माल जिस कंपनी को भेजा, अब यहाँ पे Debit Note सबसे पहले वो कंपनी यानी एक्स वाई जेड कंपनी की तरफ से ये Debit Note आपको इशू किया जा रहा है। किसको? A B C and company, यानी ए बी सी कंपनी आपकी कंपनी है क्योंकि आपने इसको माल भेजा है। तो माल भेजने पर अब यहाँ पर ये कंपनी क्या करेगी कि Debit Note आपको इशू करेगी आपकी कंपनी के नाम से, और यहाँ पे आपका पूरा वो डिटेल आपको सबमिट करेगी। डिटेल से मतलब होता है कि उसके डॉक्यूमेंट जो नंबर होते हैं, यानी जो भी टेली के अंदर अपनी वो सीरीज़ मेंटेन करके चलते हैं, या जो भी आपका इनवॉइस नंबर होता है, या जिस किसी भी डेट को अगर आपका ये इनवॉइस इशू किया जाता है, जैसे कि मान के चलो कि आपका एक जुलाई को अगर आपने इसको इनवॉइस इशू किया जाता है, और जब माल आप डिस्पैच करते हो, डिस्पैच करने के बाद में या एक जुलाई ना करके अगर मैं आपको एक मई, मई या जून की बात बताता हूँ, तो एक जून के अंदर आपने इसको इनवॉइस इशू किया और इशू करने के बाद में जब जुलाई मंथ की, क्योंकि आप जून मंथ की जो होता है कि आपने इनवॉइस इशू किया था और उसी आपने जुलाई मंथ के अंदर अपना जो है G S T R one submit कर चुके हो, लेकिन पार्टी उसके बाद आपको जब Debit Note इशू करती है तो उस केस में आपको जो ट्वेंटी पीसेस के जो होते हैं, जब पार्टी आपको Debit Note इशू करती है तो उसके बाद आपको उस कंपनी को Credit Note इशू करना पड़ता है। तो यहाँ पे पार्टी ने क्या किया, Debit Note इशू किया। तो यहाँ पे आपकी जो कंपनी है, यानी मेरी जो कंपनी है एबीसी एंड कंपनी है, उसके नाम से वो Debit Note इशू करेगी। और यहाँ पे जैसे सीरियल नंबर मैं एक ही यहाँ पे बात करता हूँ और यहाँ पे प्रोडक्ट वन, प्रोडक्ट वन। अब यहाँ पे जो होती है कि क्वांटिटी कितनी है, वो ट्वेंटी पीस। अब ट्वेंटी पीस है और रेट मैंने यहाँ पे ढाई सौ रुपये की बात कही थी आपको, ये ढाई सौ रुपये। तो यहाँ पे अब जो ये Debit Note है कंपनी का, यहाँ पे हो गया पाँच हज़ार नौ सौ का। अब इसमें आप देखेंगे कि जो इसमें पीसेस की बात आ रही है, ट्वेंटी पीसेस के अंदर वो उसका Debit Note आपको इशू कर दिया और बाकी की एंट्रीज मैं इसमें से भी डिलीट कर देता हूँ। तो अब आपको क्या होता है कि पार्टी ने जो इशू किया है, यानी कि जिस कंपनी को आपने माल दिया उसमें ट्वेंटी पीसेस आपको जो है और वो पीस भी आपको रिटर्न कर देती है। अब यहाँ पे केवल अभी रिटर्न कर रही है, तो यहाँ पे पार्टी ने क्या किया, आपको Debit Note इशू कर दिया। Debit Note की डेट एंड टाइम वगैरह जो भी है आपका नंबर आप अपने अकॉर्डिंग उसमें सेव कर सकते हैं। तो जब पार्टी आपको Debit Note इशू कर देती है और इशू करने के बाद में जब प्रोडक्ट आपके पास आ जाता है तो उस प्रोडक्ट का पैसा आपको पार्टी को रिफंड करना होता है। कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर आपको 5900 का जो अमाउंट था वो आपको पार्टी को रिफ़ंड करना है। लेकिन रिफ़ंड करने का क्या प्रोसेस है, क्योंकि इस अमाउंट की आपको जीएसटी भी आपने जैसे कि मान लीजिए जब उसको रिफ़ंड करेंगे तो कंपनी ने इस इन प्रोडक्ट की जीएसटी जो है यानी टैक्सेबल अमाउंट के अंदर जितना सीजीएसटी और ये इसमें सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों अमाउंट लगा है, तो ये अमाउंट भी आपको पार्टी को देना होगा। लेकिन कैसे देना होगा, पोर्टल के थ्रू आपको देना होगा, क्योंकि इस केस में क्या होगा कि पार्टी ने आपको Debit Note इशू कर दिया, Debit Note हो गया 5900 का। तो अब आपको क्या करना होता है, अब इस पार्टी को Debit Note जो होता है उसके अगेंस्ट आपको Credit Note देना होता है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, Debit Note जो हो गया वो आपकी अपनी एंट्री के लिए होता है कि पार्टी ने आपको Debit Note इशू किया और इशू करने के बाद अब आप पार्टी को क्या करेंगे, Credit Note इशू करेंगे। तो यहाँ पे ये हो गया Credit Note. अब Credit Note के अंदर क्या होगा कि यहाँ पे आपकी अपनी कंपनी है उसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पे देनी है, यानी कि ये फॉर्मेट बना रखा है, एक स्टैंडर्ड है और इसकी हेडिंग आप देखेंगे Credit Note. इसके अंदर आपकी जो डॉक्यूमेंट का नंबर जो आप मेंटेन करके चलते हैं एक सीरीज़, उसी हिसाब से आपको यहाँ पे वो नंबर लेने हैं और अपना स्टेट जो भी होता है यहाँ पर, क्योंकि लोकल सेल के अंदर ही है ये, तो यहाँ पे उस पार्टी का नेम आ जाएगा, कौन सी party, X Y Z and company, ये कंपनी का आ जाएगा। और स्टेट के अंदर आप देखेंगे कि यहाँ पर आ जाएगा दिल्ली, क्योंकि लोकल सेल की बात थी यहाँ पे। तो यही चीज़ सेम इसी के अंदर भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, नेम के अंदर X Y Z and company.
और स्टेट के अंदर यहाँ पे आ जाएगा दिल्ली। और जो डिटेल आप यहाँ पे करते हैं, डॉक्यूमेंट नंबर और आपने कभी इसको Credit Note इशू किया उसकी डेट, और ये सारी की सारी डिटेल्स जो होती है आपको पोर्टल पे देनी होती है। तो यहाँ पर आप जो, अभी मैं इसको ब्लैंक छोड़ रहा हूँ लेकिन आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि इसके अंदर जो डॉक्यूमेंट नंबर आप इसमें टाइप करेंगे, डेट ऑफ इशू आप टाइप करेंगे, तो सारी की सारी डिटेल्स आपको पोर्टल पे देनी होती है। तो यहाँ पर क्या होगा, अब आप कंपनी को Credit Note इशू कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको जैसे सीरियल नंबर वन था, मैं एक ही प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ, प्रोडक्ट वन, यहाँ पे एच एस एन कोड मैं अभी ब्लैंक ही छोड़ रहा हूँ, जो एच एस एन कोड आपने उसमें डाला था थ्री थ्री फोर फोर जो भी है। और इसके बाद क्वांटिटी यहाँ पे अब है ट्वेंटी, यानी आप जो तीनों के अंदर आप सेम फॉर्मेट भी ले सकते हैं, इनवॉइस, Debit Note और Credit Note के अंदर। अब यहाँ पे रेट कितनी थी, ढाई सौ रुपये की रेट थी, दो सौ पचास रुपये की। तो यहाँ पर भी अब वही अमाउंट आ गया, यानी कि बाकी की एंट्रीज़ को मैं अभी कर यहाँ से कर देता हूँ डिलीट। तो आप देखेंगे कि पहले कंपनी ने जो Credit Note होता है इसको डायरेक्ट आप इशू नहीं कर सकते हैं जब तक कि आपके पास Debit Note ना हो। यानी जब तक कंपनी आपने जो जिसको भी माल आपने भेजा है या डिस्पैच किया है, तो जब तक वो अपना Debit Note आपको अगर इशू नहीं करती है तब तक आप उसका Credit Note इशू नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या किया, अब यहाँ पे Credit Note आपने इशू कर दिया किसके, जिसको कि आपने अपना माल भेजा था, और कितने पीसेस का, ट्वेंटी पीसेस का। और इसके अंदर यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो एंट्री है यहाँ पे सी जी एस टी और एस जी एस टी, इसकी एंट्री अब आपको पोर्टल पे करनी होती है। तो अब यहाँ पर क्या होता है कि जब आप अपनी G S T R one submit कर देते हैं तो वन सबमिट करने के बाद में अब आपको वहाँ पे Credit Note की जो एंट्री होती है उसका एक अलग से ऑप्शन होता है। और Credit Note की एंट्री आप पोर्टल पे कैसे करेंगे वो चीज़ भी इसकी मैं अपनी चैनल पे वीडियो बना चुका हूँ और उसी के अंदर आपको जो है ये सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल सा एक डमी डाटा आपको बताया है कि किस तरह से आप जब इनवॉइस इशू करते हैं, इनवॉइस के बाद में Debit Note जो होता है वो पार्टी की ओर से इशू किया जाता है जब उसको प्रोडक्ट रिटर्न करने होते हैं या माल उसको रिटर्न करना होता है। तो जब पार्टी आपको Debit Note इशू कर देती है तो Debit Note के बाद में उसके अगेंस्ट आपको Credit Note जो है वो इशू करना पड़ता है और इसकी एंट्रीज आपको पोर्टल पे दिखानी होती है और दिखाने के साथ ही पोर्टल के थ्रू उस पार्टी को जो है ये Credit Note के अंदर जो सी जी एस टी और इसमें एस जी एस टी अमाउंट जो होता है वो जो जीएसटी नंबर आप इसमें डालते हैं उस जीएसटी नंबर के हिसाब से पार्टी को ये अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाता है पोर्टल के थ्रू। तो यहाँ पर ये चीज़ तो मैंने आपको बता दी। इसी के साथ में जब भी आप यहाँ पे कोई भी पोर्टल के अंदर एंट्री करते हैं तो ये चीज़ें आपको हमेशा माइंड के अंदर रखनी है कि कोई भी इनवॉइस जब तक आपके पास Debit Note अगर पार्टी का इशू ना हो तो उसके अगेंस्ट आप जब तक Credit Note इशू नहीं कर सकते। तो ये दोस्तों कुछ बेसिक डिटेल्स थी, यानी कि Debit Note और Credit Note के बारे में कि किस तरह से आप Debit Note कब इशू किया जाता है और Credit Note कब इशू किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।